यह शत प्रतिशत सही है कि परीक्षा के समय डर सबको लगता है, पर फेल वही होते हैं जो पढ़ाई नहीं करते।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है gk sansar पे। आज के इस वीडियो सेशन में हम सब एक gk टेस्ट लगाने वाले हैं और इस टेस्ट के अंतर्गत हम सब टेन इंपॉर्टेंट gk question देखेंगे जो कि आपके अपकमिंग ssc mts और विभिन्न परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इस दस प्रश्न के साथ गो थ्रू होइए और देखिए कितने प्रश्न आपके सही होते हैं। तो चलिए सेशन की तरफ बढ़ते हैं और हम वन वन यहाँ पर क्वेश्चंस को करते हैं। तो सबसे पहले देखिए आपके स्क्रीन पे जो क्वेश्चन आएगा उसके चार ऑप्शंस आपको मिलेंगे और उन ऑप्शन से आपको सही आंसर को फाइंड आउट करनी है और पर आपको क्वेश्चन का आंसर देने के लिए मात्र फाइव सेकेंड का टाइम दिया जाएगा। तो चलिए हम सेशन को यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, इंग्लैंड ने अमेरिका पर स्टाम्प एक्ट किस वर्ष लागू किया था? यहाँ पर आपके लिए जो ऑप्शंस हैं सत्रह सौ चौंसठ, सत्रह सौ पैंसठ, सत्रह सौ सड़सठ और सत्रह सौ उनहत्तर। कौन से वर्ष इंग्लैंड ने अमेरिका पर स्टाम्प एक्ट लागू किया था? ठीक है, तो चलिए आपका यहाँ पर समय शुरू होता है। तो फटाफट अपने आंसर को यहाँ पर कमेंट बॉक्स में फिट कीजिए। तो समय होता है समाप्त। यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा सत्रह सौ पैंसठ। देखिए सत्रह सौ पैंसठ में अंग्रेजी सरकार ने स्टाम्प एक्ट नामक एक नया जो कानून है उसे पारित किया था और ये जो कानून बना था उसमें पारित करने के बाद अमेरिकी जनता पर करों का जो यानी टैक्सों का जो बोझ है और भी इस पे बढ़ गया था, लाद दिया गया था। और इंग्लैंड की जो पार्लियामेंट थी उसमें अमेरिका का कोई प्रतिनिधि ना होने के कारण, ठीक है, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट थी उसमें अमेरिका का कोई प्रतिनिधित्व नहीं था, तो इस कारण अमेरिकियों ने एक नारा दिया था और वो नारा क्या था? प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, यानी कि आप हमें प्रतिनिधित्व नहीं करने देंगे अपने पार्लियामेंट में, ब्रिटिश पार्लियामेंट में, तो हम टैक्स भी नहीं देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा आपका? ऑप्शन बी सत्रह सौ पैंसठ। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न करते हैं। कुलगार्डी किसके लिए प्रसिद्ध है? चलिए बताइए, यूरेनियम, थोरियम, हीरा या सोना? ये जो आपका कुलगार्डी है ये ऑस्ट्रेलिया में है। ठीक है, कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में। चलिए बताइए किसके लिए प्रसिद्ध है? तो आपका समय शुरू होता है अब। सही जवाब या इसका क्या रहेगा? कुलगार्डी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो समय होता है समाप्त। सही आंसर होगा यहाँ पर सोना। देखिए कुलगार्डी जो है पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की गोल्ड फील्ड जो है उसके क्षेत्र में स्थित एक प्रमुख नगर है, शहर है। ठीक है, और अगर इस नगर की स्थापना की बात की जाए कुलगार्डी की, तो इसकी स्थापना जो हुई थी ये हुई थी अठारह सौ तिरानवे में और जो सोने की खान के नज़दीक स्थित है। ठीक है, और एक चीज़ याद रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया जो है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया जो है यूरेनियम का सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है पूरे विश्व में। ठीक है, किसका? यूरेनियम का। ठीक है, नंबर वन है।
कौन? ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, इस चीज को आप मेंशन कर लेंगे। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या तीन देखिए, भूमिपुत्र शब्द किस समस्या से संबंधित है? भूमिपुत्र शब्द किस समस्या से संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, सांप्रदायिकता, क्षेत्रवाद, भाषावाद और जातिवाद। तो इसका सही आंसर जो आपको लगता है फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो आपका समय शुरू होता है अब। इसका सही जवाब क्या रहेगा? तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन बी, क्षेत्रवाद। ठीक है, देखिए भूमिपुत्र की जो धारणा है ना, इसका मतलब है किसी राज्य या फिर क्षेत्र। ठीक है, राज्य कह ले, क्योंकि हमारा देश जो है राज्यों में बटा है और केंद्र शासित प्रदेशों में बटा है, तो राज्य या क्षेत्र कह ले। तो राज्य या क्षेत्र के निवासी द्वारा उस राज्य में बसने और रोजगार प्राप्त करने के आदि जो संबंध में विशेष संरक्षण की मांग जो है इसी में आता है। ठीक है, इसी में निहित होता है। इस मांग के अंतर्गत, ठीक है, इस मांग के साथ जो जुड़ी हुई है कि जब तक उस राज्य या क्षेत्र के सभी जो मूल निवासी है, ठीक है, यानी कि वहां के जो प्रॉपर रहने वाले जिसको डोमिसाइल कहते हैं, उनको रोजगार प्राप्त ना हो जाए तब तक उस राज्य या उस क्षेत्र में बाहरी व्यक्तियों को रोजगार की सुविधा नहीं दी जानी चाहिए। ठीक है, इस एक किससे संबंधित है? भूमिपुत्र से। ठीक है, सिंपल सा समझे तो अगर आप मान लीजिए किसी स्टेट से बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो वहां पे आपको डोमिसाइल जो मिला है तो आप पहले उसके वहां के जो भी सुविधाएं हैं उसके आप हकदार हैं, रोजगार के हकदार हैं, और जब वहां के लोगों को मिल जाए उसके बाद ही बाहरी लोगों को दिया जाना चाहिए, इसमें समाहित है। ठीक है, भूमिपुत्र का आशय। ठीक है, चलिए, यानी क्षेत्रवाद। क्लियर। अगला प्रश्न करते हैं, पुस्ताज घास प्रदेश कहाँ पाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, क्योंकि आप सब स्टेपी, पैम्पास ये सब जानते हैं, लेकिन पुस्ताज की बात की जाए तो बहुत कम लोगों को पता होगा कहाँ पर ये पाया जाता है। हंगरी में, ऑस्ट्रेलिया में, वेनेजुएला में, पाकिस्तान में। चलिए बताइए, अगर आपको पता है तो फटाफट अपने आंसर को फीड कीजिए। आपका समय शुरू होता है अब। तो आपका समय होता है समाप्त। सही आंसर यहाँ पे होगा हंगरी। ठीक है, यूरेशिया के शीतोष्ण प्रदेश जो है जिन्हें क्या कहा जाता है? स्टेपी कहा जाता है, और ये ज़्यादा इसका ही फैलाव है, ज़्यादा विस्तृत है। और देखिए ये जो पुस्ताज है ये कहाँ पे पाया जाता है? हंगरी। ठीक है, घास प्रदेश कहाँ पाया जाता है? हंगरी में पाया जाता है। और याद रखिए शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमियों का जो विस्तार है वो पच्चीस डिग्री से लेकर साठ डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के मध्य एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, न्यूजीलैंड में विस्तारित है। ठीक है, और उत्तर अमेरिका में क्या कहा जाता है? पेरी कहा जाता है इसे, और मध्य एशिया में इसे क्या कहा जाता है? स्टेपी। ठीक है, क्लियर।
चलिए अगला प्रश्न करते हैं, प्रश्न संख्या पांच, केप ऑफ गुड होप की जो खोज है किसने की थी? केप ऑफ गुड होप की खोज किसने किया था? Christopher Columbus, Marco Polo, Bartholomew Dias या जेम्स कुक, किसके द्वारा किया गया था? चलिए फटाफट आपने आंसर को कमेंट बॉक्स में फिट कीजिए। तो यहां पर आपका समय होता है स्टॉप, तो आपका समय भी होता है समाप्त। सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी, बर्थोलोमू डियाज। देखिए केप ऑफ गुड होप तक पहुंचने वाला जो सबसे पहला यूरोपीय व्यक्ति जो था वो पुर्तगाल का था, और वो कौन था? बर्थोलोमू डियाज। ठीक है, और देखिए मैं आपको बताऊं कि बर्थोलोमू जो डियाज था इसने इस स्थान को, ठीक है, चौदह सौ अट्ठासी, ठीक है, मैं इसका नाम केप ऑफ स्टॉर्मर्स, ठीक है, क्या रखा था? केप ऑफ स्टॉर्मर्स, यानी कि तूफानों का केप, ठीक है, ठीक है, रखा था। और Cape of Good Cape of Good Hope जो है इसी से होकर जो पुर्तगाली, ठीक है, पुर्तगाली कौन था आपको पता है, पुर्तगाली ही ये भी था, लेकिन जो वास्को डी गामा था वो भारत पहुंचा था। ठीक है, केप ऑफ गुड होप होते हुए ही वास्को डी गामा भारत पहुंचा था। और केप ऑफ गुड होप या इसे उत्मासा अंतरीप भी कहा जाता है, जो कि अफ्रीका के सुदूर दक्षिणी कोने में स्थित एक जगह है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न करते हैं, प्रश्न संख्या छह, प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को क्या कहा जाता है? प्रश्नकाल के ठीक बाद का जो समय होता है उसे क्या कहा जाता है? शून्यकाल, वार्तालाप, मतदान काल या इनमें से कोई नहीं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संसदीय प्रणाली से जुड़ा हुआ है ना। तो यहां पर सही आंसर क्या होगा? तो आपका समय शुरू होता है अब। तो फटाफट जो आपको सही लगता है आंसर को नोट कर लीजिए और फीड कीजिए यहाँ कमेंट बॉक्स में। समय होता है समाप्त, सही आंसर होगा शून्यकाल। ठीक है, देखिए हमारा जो संसद है इसमें दो सदन होता है, है ना। जो अपर हाउस होता है इसे क्या कहा जाता है? राज्यसभा। ठीक है, और जो लोअर हाउस है इसे कहा जाता है लोकसभा। ठीक है, इतना आपको पता है। तो देखिए जो दोनों सदन है इनके प्रश्नकाल के ठीक बाद का जो समय होता है उसे शून्यकाल यानी जीरो आवर के नाम से जाना जाता है। और इसका समय जो होता है, ठीक है, अगर टाइमिंग की बात करें तो बारह बजे से लेकर एक बजे तक होता है। ठीक है, बारह से एक तक का समय जो होता है वो होता है। ठीक है, और दोपहर बारह बजे आरंभ होने के कारण इसे शून्यकाल कहा जाता है। ठीक है, बारह से एक तक का समय होता है, लेकिन ये बारह बजे शुरुआत होती है, इस वजह से इसे शून्यकाल यानी जीरो आवर कहा जाता है। और शून्यकाल के समय जो उठाने वाले प्रश्न होते हैं उस पर सदस्य तुरंत कार्रवाई करवाना चाहते हैं। ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सात देखते हैं। बिहार में कुल संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या कितनी है? अड़तीस, चालीस, उनतीस या बयालीस।
तो आप सबको पता है सबसे ज्यादा कहाँ पे है? यूपी में है। ठीक है, कितना है भाई? अस्सी। ठीक है, चलिए बताइए, बिहार की बात की गई है तो यहाँ पे समय शुरू होता है आपका, तो फटाफट आंसर को कमेंट बॉक्स में फिट कीजिए। तो आपका समय होता है समाप्त। सही आंसर होगा यहाँ पे चालीस। ठीक है, बिहार में कुल जो संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या है वो कितनी है? चालीस। यानी कि आपसे पूछा क्या गया है, लोकसभा की सीटों की संख्या यहाँ पर कितनी है, तो कितनी है भाई? चालीस। चालीस सीटें है ना लोकसभा की यहाँ पे। और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या की बात करें तो कितनी है? सोलह है। और वहीं अगर आपको बिहार विधानसभा की बात की जाए तो दो सौ तैंतालीस है। आपको कमेंट करके बताना है विधान परिषद की संख्या कितनी है, बिहार में विधान परिषद की सीटों की संख्या कितनी है, आपको कमेंट करके बताना है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न करते हैं, प्रश्न संख्या आठ। गौतम बुद्ध ने धर्म चक्र प्रवर्तन कहां से आरंभ किया? बोधगया, सारनाथ, श्रावस्ती या राजगिरी? सही जवाब यहां पर क्या रहेगा? आपका समय शुरू होता है अब। तो I think आपको क्वेश्चन पसंद आ रहे होंगे, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो यहां पर सही जवाब होगा आपका सारनाथ। देखिए आपको मैं बताऊं कि इनका जो जन्म हुआ था गौतम बुद्ध का, वो कहाँ पे हुआ था? कपिल वस्तु लुम्बिनी में हुआ था, आपको पता है। और इनको जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? बोधगया में हुई थी। ठीक है, नीलांजना नदी के तट पर। ठीक है, बोधि वृक्ष के नीचे। और जी जहाँ पे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई है पीपल के वृक्ष के नीचे, उसको बोधि वृक्ष कहा जाता है। ठीक है, और देखिए गौतम बुद्ध को जब आत्मबोध हो गया तो उन्होंने वाराणसी के निकट सारनाथ में, ठीक है, सारनाथ में अपने पांच शिष्यों को धर्म के आठ सूत्र बताएं, जिसे क्या कहा जाता है? याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, अष्टांग मार्ग कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? अष्टांग मार्ग कहा जाता है, जो किसके द्वारा दिया गया? गौतम बुद्ध के द्वारा अपने पांच शिष्यों को दिया गया। और गौतम बुद्ध ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में दिया था। इस चीज को भी आप याद रखिएगा। और उन्होंने सर्वप्रथम पांच शिष्यों को उपदेश दिया था, हमने आपको बताया। और इसे ही क्या कहा जाता है? धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? धर्म चक्र परिवर्तन। और गौतम बुद्ध के शिष्य जो थे वो थे आनंद, उपाली, सारिपुत्र, मेघलायन और देवदत्त। ये सभी क्या थे? इनके शिष्य थे। ठीक है, और आपको बताना है, फटाफट बताइए कि गौतम बुद्ध जो थे इन्होंने जो अपना शरीर त्याग किया था कहाँ पे किया था? कुशीनगर में। ठीक है, कुशीनगर में किया था, जिसे कुशीनारा भी कहा जाता है। तो उसको बौद्ध धर्म में क्या कहा जाता है? तो क्या कहलाता है भाई? महाविनिष्क्रमण। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किसने कहा था राज्य व्यक्ति का पूर्वगामी है? अरस्तु, प्लेटो, आर्यभट्ट या कौटिल्य? चलिए बताइए, किसने कहा था राज्य व्यक्ति का पूर्वगामी है?
तो आपका समय शुरू होता है अब, फटाफट आंसर को कमेंट बॉक्स में फीड कीजिए। तो आपका समय होता है समाप्त। सही आंसर हो जाएगा अरस्तु। ठीक है, अरस्तु ने राज्य को व्यक्ति के पहले माना है, यानी कि पुरोगामी माना है, और राज्य को प्राकृतिक संस्था और एक नैतिक संस्था भी इन्होंने माना है। ठीक है, अरस्तु ने राज्य के आंगिक सिद्धांत का समर्थन करते हुए यह तर्क दिया है कि राज्य और व्यक्तियों में वही संबंध है जो शरीर और उनके विभिन्न अंगों में पाया जाता है, जिनमें से कि व्यक्ति भी प्रमुख है। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा आपका? अरस्तु। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन होगा। चलिए देखिए, सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? चंडीगढ़, कोलकाता, चेन्नई या जमशेदपुर? चलिए फटाफट बताइए कि सुभाष चंद्र बोस, तो आपको पता है सुभाष चंद्र बोस कहाँ से संबंधित हैं, है ना, तो इसे आप आसानी से आंसर कर पाएंगे। तो आपका समय शुरू होता है अब। सही जवाब क्या रहेगा? तो यहाँ पे आपका समय होता है समाप्त। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी कोलकाता। ठीक है, आपको पता है कि बंगाल से संबंधित है, है ना, सुभाष चंद्र बोस। तो मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, इनका प्रमुख नारा था। तो सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? कोलकाता में। ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा। और इसका पहले नाम क्या था? दमदम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का पहले नाम क्या था? दमदम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। और यह एक नागरिक हवाई अड्डा है। इसकी प्रणाली यांत्रिक है और इसकी उड़ान पट्टी की लंबाई की अगर हम बात करें तो ग्यारह, ठीक है, ग्यारह हजार नौ सौ है। कितना है? ग्यारह हजार नौ सौ। ठीक है, इस चीज को भी आप याद रखिए। और कितनी फीट में है ना, ग्यारह हजार नौ सौ फीट इसकी क्या है, उड़ान पट्टी की लंबाई है। तो उम्मीद करता हूं आप सबने at least six plus questions का यहाँ पर सही आंसर दिया होगा। तो कितने आपके सही आंसर हुए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और वीडियो कैसी लगी आप हमें जरूर बताइएगा। साथ ही साथ वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर करके अपना जो सपोर्ट है मुझे जरूर दीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपने एंजॉय किया होगा, और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, मिलेंगे आप सबके साथ नेक्स्ट वीडियो में।